हेलो दोस्तों, मैं ज्योति। आज हमारा दूसरा क्लास है। हमने पिछले क्लास में देखा था इतिहास के अर्थ, उसकी परिभाषा, इतिहास के जनक कौन है, भारतीय इतिहास के जनक कौन है और इतिहास का कालखंड, इसके बारे में मैंने आप लोगों को थोड़ा सा समझा दिया था। आज हम लोग इतिहास के कालखंड को पूरे विस्तार से पढ़ेंगे और समझेंगे। तो चलिए देखते हैं इतिहास के कालखंड को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया था। पहला है प्रागैतिहासिक काल, जिसे स्टोन एज भी कहा जाता है। दूसरा है अर्ध ऐतिहासिक काल, तीसरा है ऐतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल को पहले देखते हैं हम लोग। प्रागैतिहासिक को काल को कितने भागों में बांटा गया है इसे तो देखते हैं। पहला है पूरा पाषाण काल, दूसरा है मध्य पाषाण काल, तीसरा है नव पाषाण काल, चौथा है ताम्र पाषाण काल। दूसरा अर्ध ऐतिहासिक काल को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, सिंधु सभ्यता, वैदिक सभ्यता। वैदिक सभ्यता को दो भागों में बांटा गया है, ऋग्वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल। ऐतिहासिक काल को तीन भागों में बांटा गया है, प्राचीन काल, मध्यकाल, आधुनिक काल। यहाँ मैंने आप लोगों के समझने के लिए बस पॉइंट को लिखा है। आगे हम लोग इसको पूरे उसके समय काल को, वो किस तरह से अपना जीवन व्यतीत करते थे, वे क्या खाते थे, कैसे रहते थे, ये सारा चीज़ हम लोग आगे पूरे विस्तार से देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पूरा पाषाण काल को देखते हैं। पूरा पाषाण काल का जो समय था वो अज्ञात से आठ हजार ईसा पूर्व है। इस समय के जो लोग थे वो खानाबदोश वाली जिंदगी जीते थे, क्योंकि इस समय के लोगों को ना कृषि और ना ही पशुपालन के बारे में कोई भी जानकारी थी, जिसके कारण ये पेड़ पौधे से जो भी उन्हें फल वगैरह मिलता था उसे खा करके, फल वगैरह खा करके अपना जीवन व्यतीत करते थे। इसी कारण इन्हें खाद्य संग्राहक भी कहा गया है। और इसी समय के जो लोग थे उन्होंने आग की भी खोज की। तो यदि अगर आप लोग से ये पूछा जाए कि आग की खोज किस काल में की गई थी, तो आप लोग बोल सकते हैं पूरा पाषाण काल में की गई थी। आगे बढ़ते हैं मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल के समय काल को आठ हजार ईसा पूर्व से चार हजार ईसा पूर्व तक माना गया है। इस समय के जो लोग थे वो छोटे हथियारों का प्रयोग करने लगे थे, क्योंकि इस समय इस काल के लोगों को थोड़े बहुत कृषि और पशुपालन की जानकारी होने लगी थी। और अंत्येष्टि, अंत्येष्टि मतलब अगर कोई बच्चा पैदा होता है तो उसे जन्म से लेकर के मृत्यु तक जो भी उसके संस्कार किए जाते हैं, ये मध्य पाषाण काल से ही इसकी शुरुआत हो चुकी थी और तब से ही सोलह संस्कार की प्रथा चलती आ रही है। आगे देखते हैं नवपाषाण काल। नवपाषाण काल का जो समय काल है वो है चार हज़ार ईसा पूर्व से पच्चीस सौ ईसा पूर्व तक माना जाता है। और इस समय नवपाषाण काल के जो लोग थे वे काफ़ी कुछ इनको जानकारी हो चक, हो चुकी थी। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि ये किस, इनके नवपाषाण काल में किस किस तरह की जानकारी हमें मिलती है। पहला है कृषि, दूसरा है आवास, तीसरा है पहिया, चौथा है मृदभांड, पांचवा है तांबा, छठवां है गेहूँ और जौ। ये सभी चीज़ें एवं साक्ष्य हमें नवपाषाण काल में मिलती है। चलिए अब आगे देखते हैं अर्ध ऐतिहासिक काल। अर्ध ऐतिहासिक काल को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया था। पहला है सिंधु सभ्यता, जिसे 2500 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व तक माना जाता है। दूसरा है वैदिक सभ्यता, इसका जो समय काल है वो 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक माना गया है। वैदिक सभ्यता को भी मुख्यतः दो भागों में विभाजित किया गया है, जिसका अध्ययन हम लोग करते हैं। पहला है ऋग्वैदिक काल, दूसरा है उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल का जो समय काल है वो 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व है। उत्तर वैदिक का समय काल है 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक है। इसमें आप लोगों को आ, समय काल के बारे में मैं बता रही हूँ। इस इन सभी टॉपिक को हम लोग आगे पूरे विस्तार से पढ़ेंगे। अब आगे देखते हैं ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है। प्राचीन भारत का इतिहास, जिसका समय काल है 600 ईसा पूर्व से 712 ईस्वी। ईसा पूर्व और ईस्वी में अंतर यह है, ईसा मसीह के जन्म से पहले के समय को हम लोग ईसा पूर्व कहते हैं और ईसा मसीह के जन्म के बाद के समय को हम लोग ईस्वी कहते हैं। अब दूसरा देखते हैं मध्यकालीन भारत का इतिहास। इसका जो समय काल है 712 ईस्वी से सात सत्रह सौ सात ईस्वी, आठवीं शताब्दी से तेरह शता तेरहवीं शताब्दी तक इस, इसे माना गया है। तीसरा है आधुनिक भारत का इतिहास। इसका जो समय काल है 1707 ईस्वी से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी, मतलब 1707 ईस्वी से अब तक जो भी चलते आ रहा है उसको हम लोग आधुनिक आधुनिक भारत का इतिहास कहते हैं। तो प्राचीन भारत का इतिहास में हमें किन किन टॉपिक को पढ़ना है ये थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं।
महाजनपद, मगध, मौर्य, मौर्योत्तर, गुप्त, हर्षवर्धन का काल, बौद्ध धर्म और जैन धर्म, ये सारे टॉपिक हम लोगों को प्राचीन भारत का इतिहास में पढ़ना है। मध्यकालीन भारत के इतिहास में हमें पूर्व मध्यकाल और उत्तर मध्य मध्यकाल पढ़ना है, जिसमें हमें पूर्व मध्यकाल में पाल, प्रतिहार, चालुक्य, चोल, चेर, पांड्य और पल्लव, ये सभी टॉपिक को हमें पढ़ना है। और उत्तर वैदिक काल में राजपूत, दिल्ली सल्तनत, मुगल, विजयनगर, मराठा, ये सभी टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे और अगले क्लास में पूरे विस्तार से पढ़ेंगे और समझेंगे। आधुनिक भारत का इतिहास में हमें यूरोपीय और आज़ादी के संघर्ष के बारे में पढ़ना है। तो हम लोग अगले क्लास में जो है वह ऐतिहासिक काल के प्राचीन भारत का इतिहास से हम लोग शुरुआत करेंगे और टॉपिक टॉपिक वाइज इन सभी को पूरे विस्तार से देखेंगे और समझेंगे। तो आज के लिए इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।